ओके, आगे पढ़ते हैं। चलिए भाई, थोड़ा सा स्क्रीन शेयर कर लें आपके साथ। अभी हुई नहीं शायद स्क्रीन शेयर। हम्म ठीक है, इसमें हम थोड़ा सा पढ़ते हैं क्या, पहले एक आधा क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। थोड़ा सा क्वेश्चन अच्छा है इसीलिए कह रहा हूँ सॉल्व करते हैं। सो, क्या क्वेश्चन है भाई? If one upon A plus omega plus one upon B plus omega plus one upon C plus omega plus one upon D plus omega equal to one by omega, where, where A B C D belongs to R real number है and omega is complex root of unity, जैसे हमें पहले पता होता है, ठीक है। Then find the value of, then find the value of, किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है हमें? Summation one upon A square minus A plus one, ठीक है, इसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। तो इसका मतलब क्या है? Summation A square minus one का जो मतलब है, इसका मतलब है A square minus A plus one plus one upon A की जगह बी कर दो और बी की जगह सी कर दो और सी की जगह डी कर देंगे। तो इसकी वैल्यू निकालनी है हमें, हमें इसकी वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ सॉल्यूशन करते हैं, राइट। चलिए जी, सो वी हैव क्या गिवन था अपने को? One upon A plus omega plus one upon B plus omega plus one upon C plus omega plus one upon D plus omega कितना है? वन बाई ओमेगा है। Taking its conjugate, Conjugates both side both side तो क्या होता है? भाई Complex Number का कॉन्जुगेट आता है नथिंग एल्स तो ओमेगा का कॉन्जुगेट आ जाएगा। क्या आ जाएगा? ओमेगा स्क्वायर अगर आप कॉन्जुगेट कहते हैं तो हर एक Complex Number में उसका कॉन्जुगेट आ जाएगा और ये कॉन्जुगेट्स हैं। वन बाई ओमेगा स्क्वायर यहाँ तक हो गए। ये हो गया वन, ये हो गया टू। अब हम वन माइनस टू करते हैं। क्या किया हमने? One minus two. One minus two करेंगे तो क्या आ जाएगा? One upon A plus omega minus one upon A plus omega square, है ना? Plus one upon B plus omega minus one upon B plus omega square plus one upon C plus omega minus one upon C plus omega square plus one upon D plus omega minus one upon D plus omega square equal to one by omega minus one by omega square. ठीक है, आपने दोनों साइड सब्ट्रैक्ट कर लिया। सो, आप इसको इतना बड़ा ना लिख के मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, summation one upon A plus omega minus one upon A plus omega square, ऐसे लिख लो आप। बाद में ए की जगह बी, बी की जगह सी, सी की जगह डी रिप्लेस करते हैं ना, ए बी सी डी ऐसे बना लो। समेशन को खोलेंगे तो ए की जगह बी, बी की जगह सी, सी की जगह डी, चारों आ जाएँगे। ठीक, इक्वल टू क्या आ गया, one upon omega minus one upon omega square. ये समेशन जस्ट नोटेशन है कि इसका मतलब क्या है, ऊपर बताया आपको। अब जरा इसको सॉल्व करते हैं, कितना बनाए समेशन, क्या बनाए, A plus omega square minus A minus omega, ये बना। ठीक है, upon A plus omega into A plus omega square, ये आ गया। ये समेशन यहाँ थोड़ा बड़ा लगाते हैं, छोटा सा अच्छा नहीं लग रहा, सूट नहीं करता है इसको। हम्म, equal to omega square minus omega upon omega cube, ये आ गया। अभी थोड़ा और सॉल्व करते हैं, थोड़ा और सॉल्व करते हैं। कहाँ तक चाहिए था भाई अपने को, ए और ए खत्म, ये खत्म, ठीक है। और उधर क्या है भाई, जरा उसको देख लेते हैं।
सो आप देखेंगे समेशन किस पे है? ए पे है। A B C D change हो ओमेगा चेंज नहीं होंगे। सो न्यूमरेटर से ओमेगा माइनस ओमेगा स्क्वायर बाहर। क्या बचा? Summation one upon A plus omega into A plus omega square equal to omega cube कितना होता है? वन। और ये क्या हो गया? Omega square minus omega. So omega square minus omega इधर से गया, क्या बच गया? One upon A plus omega into A plus omega square equal to one. अब इसको जरा खोल देते हैं ब्रैकेट को नीचे। तो क्या है? A O A square, A square plus A omega square plus A omega plus omega cube. ठीक है, जस्ट नीचे डिनोमिनेटर का मल्टीप्लाई किया गया है। कितना हो गया? ए बाहर, A square A omega, A omega आएगा ना, एक थोड़ा सा ब्रैकेट यहाँ गलत हुआ है, ए ओमेगा आएगा। ठीक, ए बाहर तो क्या बचा? Omega square plus omega, omega cube कितना होता है? वन इक्वल टू वन। अब ये कितना होता है भाई? ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर, हम जानते हैं कि माइनस वन होता है। हैंस सॉल्व लिखता हूँ, प्रूफ तो नहीं हुआ, सॉल्व हो गया। ठीक है, ये क्यों आया? क्योंकि one plus omega plus omega square कितना होता है? Zero. So omega square plus omega कितना हो गया? Minus one. ठीक है, तो रीजंस आपको पता होने चाहिए कि कहाँ कहाँ से आ रहा है। ठीक, आर्गुमेंट्स हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं। अब थोड़ा बात कर लेता हूँ Euler's form. Euler's form, Euler's form क्या होता है? आपने पोलर फॉर्म बात करी थी, राइट? ऐसी आइलर्स फॉर्म होती है। क्या होती है? अगर z इक्वल टू हम क्या लिखते हैं, x plus आइटा y, ये कौन सी फॉर्म थी? कार्टेशियन फॉर्म, कार्टेशियन फॉर्म। ठीक, इसको अगर हमने ऐसे लिखा था cos theta plus iota sine theta, तो ये वाले कौन सी फॉर्म थी? Polar form.
थीटा क्या था? आर्गुमेंट था, आर्गुमेंट ऑफ जेड, ठीक है। और अगर आप इसी को अगर ऐसे लिख देते हैं mod z e raise to iota theta, so this is called Euler's form, Euler's form, ठीक है, समझ में आया? That is e raise to iota theta कितना होता है? Cos theta plus iota sine theta होता है। ये इसमें आपने नया समझा है, ठीक है। सो ये आइलर फॉर्म हो गया। थीटा अपना आर्गुमेंट ही है, थीटा क्या है हमारा? आर्गुमेंट। इसके बारे में हम लोग चर्चाएँ करेंगे थोड़े क्वेश्चन लेके, थोड़े से क्वेश्चन लेके, ठीक है। Euler's Form कैसे इजी होता है आपको समझ में आ जाएगा। Show that, show that e raised to 2m iota theta iota cot theta plus 1 upon iota cot theta minus 1 raised to m equal to 1 है। इक्वल टू क्या है? 1 है, ठीक है। ये शो करना है, तो इसको शो करने के लिए मेहनत करेंगे हम लोग, ठीक है। तो एक काम करते हैं, e raise to two m iota theta और इसको आयटा ऊपर और आयटा नीचे बाहर निकाल लेते हैं, तो क्या बचेगा? Cot theta plus one upon iota numerator में बचेगा। यहाँ क्या बचेगा? Cot theta minus one upon iota, ठीक है। थोड़ा सा समझते हुए चलिएगा। रेस टू एम, ये एल एच एस है, ठीक। उसके बाद आप आयटा से आयटा उड़ा सकते हैं, और ये नीचे आयटा अच्छा नहीं लग रहा तो इसको जैसे आप ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे आयटा का एक्स्ट्रा ऊपर और नीचे, सो ये नीचे से गायब हो जाएगा, नीचे से गायब हो जाएगा। तो क्या ब-, क्या बचेगा? E raise to two m iota theta into cot theta, और आयटा स्क्वायर हो गया माइनस वन, तो अपॉन माइनस आयटा, ये cot theta plus iota raise to m हो गया, ठीक है। यहाँ तक कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं है। अभी देखिए आप बस कैलकुलेशन, क्योंकि cos theta plus iota sine theta क्या होता है हमारा, e raise to iota theta, तो कॉस थीटा और आइटा साइन थीटा में लेके जाना है। टू एम आइटा थीटा, ये क्या हो गया, इसको लिख सकते हैं cos theta upon sine theta minus iota, इसको भी आप लिख सकते हैं cos theta upon sine theta plus iota whole raise to m. ठीक है, तो अब ये क्या बन गया, थोड़ा सा और हिसाब लगा लेते हैं। E raise to two m iota theta into ये हो गया cos theta minus iota sine theta, और ये हो जाएगा cos theta plus iota sine theta raise to m. ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। साइन थीटा साइन थीटा गए, समझ में आया हमने कैसे किया। यहाँ पे भी साइन थीटा से मल्टीप्लाई, यहाँ पे भी साइन थीटा, यहाँ पे भी साइन थीटा से मल्टीप्लाई, यहाँ पे भी साइन थीटा, और sine theta sine theta denominator से गायब कर दिए। अभी देखिए आप e raise to two m iota theta, नीचे वाले को तो कोई दिक्कत ही नहीं है, नीचे वाले को कोई दिक्कत नहीं है, ये नीचे डिनोमिनेटर में है, this is e raise to iota theta. ऊपर वाले को भी दिक्कत है क्योंकि वो माइनस साइन है, तो हम ऐसे लिख सकते हैं cos of minus theta plus iota sine of minus theta upon cos theta plus iota sine theta whole raise to m. ऐसे आप लिख सकते हैं, है ना, कि cos of minus theta cos theta होता है, sine of minus theta minus sine theta होता है। तो e raise to two m i theta, ये हो गया ई रेस टू माइनस क्या होता है आइटा थीटा, थीटा का कितना है माइनस थीटा है, ध्यान रखना। ऊपर नीचे क्या है आइटा थीटा ही है, ठीक है, रेस टू एम। यहाँ लिखेंगे reason, e raise to iota theta कितना होता है हमारा cos theta plus iota sine theta, ये Euler's Form होती है, अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस कर रही थी। तो e raise to two m iota theta, इधर कितना हो गया e raise to minus iota theta minus iota theta raise to m. So e raise to two m iota theta into e raise to minus two m iota theta, तो ई रेस टू हो गया जीरो, मतलब आंसर इज वन। ठीक है, आंसर वन, यही आपको लेके आना था। ठीक है, तो ये Euler's Form हो गई, ये क्या हो गई Euler's Form. ये लॉगरिथम वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने में बहुत इजी रहता है। जैसे कि अगर आपको कहा जाए Find the value of, find the value of log x plus iota y, log x plus iota y, ये आ गया। So x plus iota y को कैसे सॉल्व करेंगे आप? इसको अब x, इसको हम लिख सकते हैं Euler's Form में कैसे, mod z e raise to iota theta, where theta equal to argument of z and e raise to iota theta कितना होता है, mod z, sorry mod z नहीं होता e raise to iota theta में, क्या होता है cos theta plus iota sin theta. ठीक, तो आप इसको अभी लॉग का एडिशन लग जाएगा यहाँ पे, मल्टीप्लाई है तो log mod z plus log e raise to iota theta. ठीक है, सो आपको बताया था Mathematics वाले जेई वाले अगर बेस कुछ नहीं लिखा होगा तो ई बेस पे मानते हैं। सो लॉग मॉड जेड की वैल्यू कितनी होती है भाई, under root x square plus y square. E E खत्म हो जाएगा तो कितना होगा, आयोटा थीटा। ठीक है, और इसको आप half log x square plus y square भी लिख सकते हैं, प्लस आयोटा और थीटा क्या है, आर्गुमेंट ऑफ जेड, ऐसे लिख सकते हैं। तो आपने सॉल्व कर दिया, सभी को एक्स वाई में ले आए। तो ये थोड़े से अच्छे क्वेश्चन है। अब आपसे पूछा जाए क्वेश्चन क्या है, find the real part of, find the real part of क्या था, one minus iota raise to minus iota. इसका रियल पार्ट बताइए, इसका आपको क्या बताना है, रियल पार्ट। ठीक, तो इसको सॉल्व करेंगे यार अपन तो, तो क्या सॉल्व करेंगे, so one minus iota raise to minus iota, है ना। एक काम करते हैं, इसको लॉग लेके सॉल्व करते हैं। लॉग क्यों लिया हमने, लॉग इसलिए लिया कि वो पावर बाहर आ जाएगी, माइनस आयोटा, बाद में लॉग हटाएँगे, वन माइनस आयोटा हो जाएगा, है ना। और लॉग वन माइनस आयोटा की वैल्यू क्या होगी भाई, ऊपर अभी आपने जस्ट सॉल्व किया है, क्या होता है, हाफ लॉगरिदम रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का square, right, plus iota टेन इनवर्स क्या होगा? Minus one by plus one का modulus. Minus one by plus one क्यों लिखा है? कौन से क्वाड्रेंट में है उसके लिए लिखा है मैंने। Y negative हो रहा है और x positive है, तो ये वाला फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। तो ये कितना आता है फोर्थ क्वाड्रेंट में? Minus pi by four. Argument कितना आएगा इसका? माइनस पाई बाई फोर। और ये कितना हो गया? हाफ लॉग वन और वन टू, आइटा बाहर है, माइनस आइटा बाहर है अभी तो, है ना। अब माइनस आइटा जैसे ही अंदर जाएगा तो ये मजे खड़ा कर देगा। ये क्या कर देगा? One by two log two iota कर देगा इसको, और इसको कर देगा माइनस आइटा स्क्वायर, जो कि माइनस आइटा स्क्वायर कितना होगा? प्लस वन, और प्लस वन मतलब माइनस आना चाहिए, माइनस पाई बाई फोर, ठीक है। तो ये क्या आया आपका? ये लॉग आया है अभी, लॉग लॉग लॉग, ठीक है। ये क्या है? लॉग में है। सो हमें क्या निकालना था? One minus iota raise to minus iota निकालना है। लॉग का बेस क्या है? ई, ध्यान रखना, लॉग ई बेस पे हमने निकाला है one minus iota raise to minus iota, ठीक है। सो वन माइनस आइटा क्या होगा? ई रेस टू, ये सारा, ये जो आपने बनाया है ना, ये सब कहाँ चला जाएगा? ठीक है, माइनस पाई बाई फोर, सब पावर में गया, सभी का सभी पावर में चला गया, ठीक। अभी क्या है भाई, इसको आप ऐसे ब्रेक कर सकते हैं, e raise to minus one by two log two into iota into e raise to minus pi by four, you can say like this, ठीक है। सो अगर आप इसको कुछ मान लो, इतने को थीटा तो नहीं मान पाऊँगा मैं, इसको फाई कह रहा हूं, फाई कहोगे तो e raise to iota phi क्या हो जाएगा? Cos phi plus iota sine phi into e raise to minus pi by four, ठीक है। फाई की वैल्यू वापस दे दो, वो तो खाली संभालने के लिए रखी थी। So cos of minus half log two plus iota sine of minus half log two e raise to minus pi by four, ठीक है। सो पहले इसको और सही कर लें, तो कॉस ऑफ माइनस थीटा क्या होता है? कॉस थीटा, तो we can write like this. Sine of minus theta क्या होता है? माइनस साइन थीटा, तो it will be like this.
ठीक, e raise to minus pi by four. हमें क्या पूछा था? इसका imaginary part. So imaginary part कौन सा होगा जिसके साथ आइटा आ रहा है? Imaginary part will be minus sine log two by two e raise to, ये पाई बाई फोर है, माइनस पाई बाई फोर। ये आया आपके क्वेश्चन का इमेजिनरी पार्ट। ठीक है, और रियल पार्ट क्या आएगा? रियल पार्ट भी निकाल ही लेते हैं। Real part will be minus e raise to minus pi by four cos of log, sorry log ऐसे लिखना चाहिए, cos of log two by two. ये रियल पार्ट आ गया इसका। ठीक है, तो ये आपको चीजें समझ में आई थोड़ी थोड़ी। ठीक है, अब एक आपको पढ़ाता हूं मैं डिमोइवर्स थ्योरम। डिमोइवर्स थ्योरम क्या कहती है? डिमोइवर्स थ्योरम, डिमोइवर्स थ्योरम पहले स्टेट कर देता हूं मैं। If n is any integer then cos theta plus iota sin theta whole raised to n can be written as cos n theta plus iota sin n theta. ये कह रहा है अगर n integer हो जाए सो n को आप नीचे ला सकते हैं इजीली। और दूसरा क्या कहता है? पहला केस है, second case, if n is rational number, n is rational number then cos n theta plus iota sin n theta is one of value cos theta plus iota sin theta raised to n। ठीक है, दोनों को मैं प्रूफ करूंगा, मैं दोनों को प्रूफ करूंगा। तो पहला लेते हैं, उसके बाद दूसरा। पहला वाला क्या कहता है उसको डिस्कस करो पहले, फिर दूसरा वाला डिस्कस करेंगे। N is any integer, तो क्या होता है हमारा cos theta plus iota sin theta raise to n जो होता है वो क्या हो जाता है cos n theta plus iota sin n theta होता है। ठीक है, इसको प्रूफ करने जा रहे हैं। So we know क्या जानते हैं अपन? Cos theta plus iota sine theta equal to e raise to iota theta, ये होता है। Raise to n both side, हमने दोनों साइड क्या किया, रेस टू एन, ठीक है। सो जैसे ही किया तो ये क्या हो जाएगा, e raise to iota n theta हो जाएगा। इधर क्या हो गया, cos theta plus iota sine theta. So ये क्या हो जाएगा, इसको अगर आप फाई की तरह ट्रीट कर लें, इसको अगर आप फाई कह देते हैं, क्या फर्क पड़ता है, तो it will be e raise to iota phi. E raise to iota phi क्या होगा, cos phi plus iota sine phi. और फाई को वापस रख दो, फाई को वापस रख दिया तो हो गया cos theta plus iota sine theta whole raise to n, ये भी रेस टू एन ही चल रहा है, ठीक है, ये होता है, ठीक है। दूसरा वाला बड़ा थोड़ा सा ध्यान देते हैं कि एन क्या है, रैशनल है, प्रूफ सेकंड है ना। If n equal to p by q form, q cannot be zero, q cannot be zero, ठीक है। तो इसके लिए थोड़ा सा मैं, मैं लिख देता हूं आपको, आप देखें cos p by q theta plus iota sine p by q theta raise to q कितना आएगा, रेस टू क्यू कितना आना चाहिए हमारे हिसाब से, it should be cos p by q theta into q plus, है ना, ये इंटू क्यू यहां तक है, राइट, आयोटा एंगल में चला जाता है, है ना, p by q theta into q, ये एंगल में चला जाएगा, क्यों, क्यों? क्योंकि क्यू क्या है, इंटीजर है, जीरो नहीं है, क्यू क्या है, इंटीजर है, इसीलिए वो चला गया, ठीक है। जब यहाँ पे अगर आप आ गए तो इसका मतलब क्या हो गया, it is cos p theta plus iota sine p theta, Q और क्यू खत्म, यहां तक आ गए, ठीक है। अभी क्या दिखाई दिया आपको, इसका मतलब क्या हो गया? Cos p by q theta plus iota sine p by q theta raise to q equal to क्या आ गया आपके पास? Cos p theta plus iota sine p theta. यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया? Cos p by q theta plus iota sine p by q theta can be written as cos p theta plus iota sin p theta raised to 1 by q, है ना, raised to 1 by q। इसका मतलब क्या हो गया? Cos p by q theta plus iota sin p by q theta, it is one of the values of one of the value of cos p theta plus iota sin p theta raised to 1 by q। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गई बात। इसका मतलब क्या हो गया? ये p क्या था? इंटीजर था ना, ये iota sine theta raise to p आप लिख सकते थे without any hesitation, raise to one by q. ठीक, मतलब it is one of the values of cos theta plus iota sin theta raise to p by q. Power के ऊपर पावर है तो p by q था, n था, मतलब it is one of the values of cos theta plus iota sin theta raised to n। यही हमें प्रूव करना था। ठीक है, इसमें कई चीजों का आप ध्यान रखेंगे। नोट, क्या नोट करना है आपको? पहला, पहला क्या नोट है? Cos theta minus iota sine theta raise to n क्या हो जाता है? ये हो जाता है cos theta minus cos n theta minus iota sine n theta. ये हो सकता है, ये हमने ऊपर भी प्रूफ किया है। ठीक है, ये ऊपर भी हमने प्रूफ किया है। सेकंड, अगर आपसे कह दिया जाए दूसरा क्या है, क्या है भाई, sine theta plus minus iota cos theta कर दिया जाए रेज टू एन, तो this is not equal to sine n theta plus minus iota cos n theta. ये नहीं करना, हमेशा कॉस का पार्ट रियल होना चाहिए, साइन का पार्ट इमेजिनरी होना चाहिए, तभी ये डिमोवर्स थ्योरम लगती है। ठीक, तीसरा क्या है, one upon cos theta plus iota sine theta can be written as cos theta minus iota sine theta. ठीक है, ये इजी प्रूफ है। Cos theta minus iota sine theta से इधर ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देना तो हो जाएगा। चौथा, चौथा क्या है वो तो बता दिया, चौथा वाला आपको बता दिया। हाँ एक और है, cos theta plus iota sine phi आ गया रेज टू एन। अगर ये एंगल भी अलग अलग हैं सो आप इसको ये नहीं लिख देना, अगर ये एंगल भी अलग अलग हैं so you can not write like this, so this is not equal to. ठीक है, सो इसी के बेस पे हम लोग कुछ क्वेश्चंस कंटिन्यू करने जा रहे हैं। ओके।